नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। फाइनली दोस्तों, Bihar DElEd 3rd Merit list college seat allotment letter आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कहां से और कैसे डाउनलोड करेंगे। साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका अभ्यर्थी तो जो है रद्द कर दिया गया है और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको कॉलेज नहीं मिला है, तो उनका अब क्या होगा। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। के लिए दोस्तों आप सभी को अपना कोई भी गूगल ब्राउज़र को ओपन करना है और गूगल में आपको सर्च करना है Kosi Study. देख लीजिए दोस्तों, इसी तरीके से आपको सर्च कर लेना है Kosi Study. आपका पेज इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आएंगे तो Bihar DElEd college seat allotment letter download link आपको यहाँ पर मिलेगा। आपको सिंपली इस लिंक को क्या करना है, ओपन करना है। यहाँ पर सभी प्रकार की जानकारी आसान शब्दों में दी गई है। आप चाहे तो इस आर्टिकल को पूरा भी पढ़ सकते हैं। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप सभी को काउंसलिंग शेड्यूल मिल जाएगा। जो थर्ड लिस्ट के आधार पर नामांकन होना है वो 13 दिसंबर से लेकर 17 दिसंबर 2022 तक होगा। इसके बाद आप सभी को क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो चीज़ें आपको मिल जाएगी। और नीचे आएंगे तो आप सभी देखेंगे कि Bihar DElEd college seat allotment letter download link, यहाँ एक्टिव लिंक पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डालना है। इसके बाद दोस्तों आपका पेज इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप सभी देखेंगे तृतीय चयन सूची के आधार पर सत्रह नवंबर, सत्रह दिसंबर 2022 तक नामांकन चलेगी। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, इस तरीके से ऑप्शन दिखाई देगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर अपना यूज़र नेम डालना है और यहाँ पर आपको क्या करना है, वैलिडेट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर यूज़र नेम में अपना एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, उसके बाद यहाँ पर कॉलेज कोड का ऑप्शन आएगा, वो चीज़ें आप डालेंगे या फिर इसी तरीके से आप वैलिडेट करेंगे। हो सकता है ओटीपी आए आपको। तो इसके बाद वैलिडेट करने के बाद आपको नेक्स्ट बढ़ना है। इसके बाद यहाँ पर लॉगिन करेंगे तो आपको जो है तीसरे चरण का कॉलेज सीट अलॉटमेंट लेटर या इंटीमेशन लेटर इस तरीके से डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पर देखेंगे तृतीय चयन सूची थर्ड मेरिट लिस्ट का ये अलॉटमेंट लेटर है। अब यहाँ पर इसको जो कॉलेज आवंटित हुआ है आप सभी देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर क्या करना है, आपको डाउनलोड करना है। तो ये जो है इस कॉलेज में अब एडमिशन लेंगे 17 दिसंबर 2022 तक। अब यहाँ पर आप सभी डाउनलोड करके अपना जो पहले राउंड में दूसरे राउंड में एडमिशन की प्रक्रिया हुई है सेम उसी तरीके से रहेगी। आपको सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ कॉलेज पहुँचना है और वहाँ पर वेरिफिकेशन करवा करके आपको एडमिशन लेना है। इसके बाद थर्ड राउंड में आपको जो है यहाँ पर स्लाइड अप का ऑप्शन नहीं मिलेगा क्योंकि अगला फोर्थ राउंड होने वाला नहीं है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पर अब स्लाइड अप का ऑप्शन नहीं मिलेगा। जो स्टूडेंट स्लाइड अप किए थे या तो उनको वहीं कॉलेज मिला होगा या तो इसको नया कॉलेज मिला होगा। अगर नया कॉलेज मिला है तो आपको क्या करना है, जो कॉलेज अभी आपको मिला है उसी कॉलेज में एडमिशन लेना पड़ेगा।
थर्ड राउंड में अगर किसी को भी कोई कॉलेज मिल गया है तो उसी कॉलेज में ही अब एडमिशन लेना ही होगा, दूसरा कॉलेज में अब आपका एडमिशन नहीं होगा। इसके बाद बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो फर्स्ट राउंड या सेकेंड राउंड में कॉलेज उनको मिला था, यहाँ पर देख सकते हैं फर्स्ट राउंड में कॉलेज मिला था, आपने एडमिशन नहीं करवाया। सेकेंड राउंड में भी अगर आपको कॉलेज मिला था लेकिन आपने एडमिशन नहीं करवाया, तो ऐसे आवेदकों का अभ्यर्थी तो जो है रद्द कर दिया गया है। तीसरे चयन सूची जारी की जा चुकी है, लेकिन तीसरे चयन सूची में ऐसे स्टूडेंट का नाम नहीं आया होगा, क्योंकि इन्होंने या तो एडमिशन लेकर स्लाइड अप नहीं किए या तो अपना एडमिशन नहीं लिए, इसलिए इसका अभ्यर्थित्व जो है रद्द कर दिया गया। इसके बाद जैसे ही होम पेज पर आएंगे तो यहाँ पर आप सभी को तीसरे चरण का जो मेरिट लिस्ट जारी किया गया इसका कितना कट ऑफ रहा है वो कट ऑफ आप सभी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। हालांकि जल्द ही यहाँ पर अपडेट हो जाएगी। अब दोस्तों आप सभी का यह भी समस्या होगा कि जिसको कोई भी कॉलेज थर्ड राउंड तक भी नहीं मिला वो क्या करेंगे। दोस्तों अगर स्पॉट एडमिशन होती है तो आगे आप सभी को सूचित कर देंगे। हालांकि इसको लेकर कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है। चौथा राउंड तो होने वाली है नहीं, हो सकता है तो इसके बाद स्पॉट एडमिशन हो सकता है अगर बड़ी संख्या में सीटें खाली रही तो, नहीं तो जितनी सीटें अगर कम संख्या में खाली रह जाती है वो खाली ही रह जाएगी। अगर स्पॉट एडमिशन होती है तो हम आप सभी को इन्फॉर्म कर देंगे और बाकी जानकारी जो है हम आप सभी को दे ही दिए हैं। क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगा इससे पहले भी वीडियो बनाए हुए हैं, या फिर आप Kosi study dot com website पर जाएंगे तो वहाँ पर भी वो जानकारी मिल जाएगी। इसके अलावा दोस्तों जो स्टूडेंट, अ, जो है थर्ड राउंड के लिए के जी आई कॉलेज को चॉइस किए थे, अगर आपको कॉलेज आवंटित हो गया है तो आप जो है निश्चित रूप से आप हमें मैसेज ज़रूर कीजिएगा, या फिर हो सके तो आप अपने से भी कॉलेज पहुंचकर एडमिशन करवा सकते हैं। बाकी जो भी और कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उस पर हम अलग से वीडियो बना देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।